दोस्तों, C N C advance programming and motivation channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि setting कैसे लगाते हैं cnc मशीन के ऊपर। setting का पूरा मेथड बताऊंगा आपको। कोई भाई चैनल के ऊपर नया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए ताकि मेरी वीडियो आते ही आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों देखिए setting, सबसे पहले हमें Basic knowledge का पता होना चाहिए setting का। cnc मशीन के ऊपर जो setting लगानी है हमें उसकी बेसिक में सबसे पहले हम पार्ट को देखेंगे। पार्ट यानी कंपोनेंट, जो भी कंपोनेंट हमने मशीन के ऊपर है लोड करना है उस कंपोनेंट के बारे में पता होना चाहिए। कंपोनेंट क्या है, पार्ट पार्ट के हमारा किस टाइप का पार्ट है, राउंड पार्ट है या हमारा एक्सेंट्रिक पार्ट है, या कितना एक्सेंट्रिक का पार्ट है, या हमारा स्क्वायर पार्ट है, या जो हमारा पार्ट है वो फोर्ज पार्ट है, या ब्लैंक कटिंग में से बनाना है, या पहले से प्री मशीन किया हुआ है। कई प्रकार के पार्ट होते हैं। पहले हमें देखना है प्री मशीन है या हमारा फोर्ज पार्ट है या हमारा ब्लैंक कटिंग है या हमारा हेक्स है या हमारा राउंड है या हमारा स्क्वायर पार्ट है। ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी सबसे पहले हमें पार्ट की। प्री मशीन पार्ट है, पहले से हमें ट्रोप के ऊपर कटिंग करके हमें उसकी प्री मशीनिंग कर रखी है, या हमारा फोर्जिंग पार्ट है। फोर्जिंग में भी दो प्रकार के फोर्जिंग पार्ट होते हैं, कोल्ड फोर्जिंग होता है, हॉट फोर्जिंग होता है। ब्लैंक कटिंग, ब्लैंक काट रखे हैं हमने, ट्रोप के ऊपर काट रखे हैं या बैंडसा के ऊपर काट रखे हैं। पार्ट हमारा एक्स का भी हो सकता है, हमारा राउंड पार्ट भी हो सकता है और स्क्वायर पार्ट भी हो सकता है। इसके बाद हम पार्ट की क्लैंपिंग के बारे में देखेंगे। पार्ट को क्लैंप क्या करना है, हमें पार्ट को कहाँ से क्लैंप करना है, क्लैंपिंग के लिए क्या है और कौन से प्रोसेस के हिसाब से हमारा पार्ट क्लैंप होगा। आपको मैंने पार्ट के बारे में बताया। पार्ट के बाद में ये देखना है हमें कि हमारी ड्राइंग क्या है।
ड्राइंग में ये देखना होता है हमें ऑपरेशन क्या करना है, कौन सा ऑपरेशन हमें करना है। काफ़ी सारे ऑपरेशन होते हैं पार्ट के, वो देखना है क्या प्रोसेस हमें करना है। हमें टर्निंग करनी है या बोरिंग करनी है या बैक बोरिंग करनी है या बैक टर्निंग करनी है या ओडी ग्रूव लगाना है या आईडी ग्रूव लगाना है या फेस ग्रूव लगाना है या कोई प्रोफाइल बनानी है या कोई बॉल करनी है हमें, इस टाइप के क्या ऑपरेशन है वो ऑपरेशन सेलेक्ट करेंगे। हमें पार्ट देखा, पार्ट देखने के बाद हमने ड्राइंग देखी, ड्राइंग देखने के बाद में हमने सिलेक्शन करना है क्लैंपिंग को। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है हमारा क्लैंपिंग। पूरे पार्ट की एक्यूरेसी हमारी क्लैंपिंग पे डिपेंड होती है। अगर क्लैंपिंग नहीं है तो पैरालिज्म की भी प्रॉब्लम आ सकती है, राउंडनेस की भी प्रॉब्लम आ सकती है, ओवल्टी की प्रॉब्लम आ सकती है, टेपर की प्रॉब्लम आ सकती है, बहुत सारी समस्याएं हैं। रनआउट की प्रॉब्लम आ सकती है, कंसर्सिटी की प्रॉब्लम आती है, फ्लैटनेस की भी प्रॉब्लम आ सकती है अगर क्लैंपिंग प्रॉपर नहीं है तो। क्लैंपिंग क्या करते हैं, ड्राइंग के अंदर देखना है कितना हमें पार्ट का ऑपरेशन करना है, उसी ऑपरेशन के बेस के ऊपर हमें पकड़ने का जो हिस्सा हमारा पार्ट का चक के अंदर क्लैंप करना है या पार्ट को हमें कोलेट चक में क्लैंप करना है या थ्री जा चक में क्लैंप करना है या फोर जा चक में क्लैंप करना है। क्लैंपिंग में हम थ्री जा चक में भी कर सकते हैं, फोर जा चक में भी कर सकते हैं, थ्री जा फोर जा। इसके अलावा हम कोलेट में भी क्लैंप कर सकते हैं, हम कोलेट चक में भी। इसके लिए हम कोलेट सेलेक्ट करेंगे, इनके लिए हम जा सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा कुछ पार्ट ऐसे होते हैं हमें टू जा चक में भी क्लैंप करने पड़ सकते हैं। कुछ के अंदर जा चक के साथ में हमें सेंटर भी लगाना पड़ सकता है, सेंटर टू डेड सेंटर, चक के अंदर डेड सेंटर लगा के कुछ साफ्टें होती है, साफ्टों को हम क्या बनाते हैं, डेड सेंटर टू सेंटर बनाते हैं, जहाँ centre to centre run out required होता है। जा चक के अंदर सेंटर भी लगाना पड़ सकता है। कुछ है बॉल टाइप के होते हैं, जैसे जा बॉल को हमने जा में पकड़ लिया, अगर रिवॉल्विंग सेंटर लगा दिया, या हमें लंबी पार्टें हैं, साफ्टें हैं, जितनी भी साफ्टों के अंदर हमें रिवॉल्विंग सेंटर की ज़रूरत पड़ती है, बॉल पिलो में रिवॉल्विंग सेंटर की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए वो डबल क्लैंपिंग हो जाती है, सिंगल क्लैंपिंग या डबल क्लैंपिंग। डबल क्लैंपिंग के अंदर हमें जा चक के साथ में रिवॉल्विंग सेंटर, रिवॉल्विंग सेंटर के साथ में एक चीज़ और देखनी होती है, जो हम सेंटर के अंदर बुलेट लगाते हैं या क्विल लगाते हैं, बुलेट बुलेट की डिग्री और जो हमारा पार्ट के अंदर जो डिग्री बनी हुई है वो मैच होनी चाहिए। अगर वो मैच नहीं होगी तो उसके अंदर मार्क भी आएंगे, ऑल्ट की दिक्कत भी आएगी, रन आउट की भी दिक्कत आ जाएगी, राउंडनेस की भी दिक्कत आ जाएगी, बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाएगी उसकी वजह से। इसलिए जो हमारी बुलेट है, रिवॉल्विंग सेंटर के आगे जो बुलेट लगती है उसकी डिग्री बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बुलेट का डाया भी इम्पोर्टेंट है। कई बार फेस करना होता है, ज़्यादा डाया की लगा दी तो हमारा टूल आके फाउल करेगा उसके ऊपर। इसलिए हमारा जो पार्ट का जो सेंटर लगा हुआ है जितने डाया का पार्ट के अंदर, उसी हिसाब से हम बुलेट सिलेक्शन करेंगे डबल क्लैंपिंग के लिए। ये हमारा क्लैंपिंग था। क्लैंपिंग के बाद में हमारा आता है tooling सिलेक्शन। Tooling सिलेक्शन देखेंगे। tooling सिलेक्शन के अंदर क्या क्या देखेंगे हम, हमें कौन सा टूल लगाना है, रफ टर्निंग करनी है, इसके बाद फिनिश टर्निंग करनी है, ग्रूविंग लगाना है, या कितने डिग्री का एंगल है, क्या प्रोफाइल है, उसके हिसाब से हम टूल सिलेक्ट करेंगे। कोशिश ये रखो जहां आपकी ज़्यादा एक्यूरेसी के पार्ट है या टॉलरेंस कम है पार्ट के अंदर है, तो वहाँ के ऊपर आप रफ टर्निंग का टूल ज़रूर यूज करो। फिनिश टर्निंग के लिए कम से कम मटेरियल छोड़ो, पहले आप रफ टर्निंग करो फिर फिनिश टर्निंग करो। अगर ओडी के ऊपर कोई भी प्रोफाइल है, एक्यूरेसी कम है, तो पहले रफ टर्निंग करो फिर फिनिश टर्निंग करो। फिनिश टर्निंग के लिए मटेरियल इतना छोड़ो ताकि हमारे पार्ट के अंदर आर ए वैल्यू है या आर जेड है या आर डी क्यू मांगी है, वो हमारी रफनेस वैल्यू भी आ जाए और इसके अलावा हमारी इंसर्ट की लाइफ भी आ जाए और साइज़ भी हमारे रुके रहे। अगर साइज़ अप डाउन आएगा तो भी प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि माल जो बनाओगे आप ख़राब हो जाएगा, कोई फ़ायदा ही नहीं ऐसी setting का। इसलिए setting लगाते हुए इस चीज़ का मार्जिन फिक्स छोड़ो पूरे पीस के ऊपर, कैसे भी प्रोफाइल हो, चाहे ऐसी प्रोफाइल हो, किसी भी टाइप की प्रोफाइल हो, उसके अंदर मटेरियल आपका बराबर रहना चाहिए। इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर भी, जहाँ भी प्रोफाइल आपकी पूरी प्रोफाइल के ऊपर मटेरियल बराबर रहना चाहिए, कम ज़्यादा मटेरियल नहीं। हिसाब से रफ टर्निंग करो। रफ टर्निंग का टूल अगर आपकी इस टाइप की प्रोफाइल है, आपने वी एन एम जी की इंसर्ट लगा रखी है फाइनल के अंदर, तो रफ के अंदर भी आप वी एन एम जी ही लगाओ। अगर फाइनल में आपने पॉइंट टू की लगा रखी है तो रफ में आप पॉइंट फोर की लगाओ। अगर फाइनल में आपने पॉइंट फोर लगा रखी है, रफ में आप पॉइंट एट लगा दो। अगर आपने फाइनल में पॉइंट एट लगाई है तो रफ में आप one point two corner radius की इंसर्ट लगा सकते हो आप फिनिश टर्निंग से पहले रफ टर्निंग के अंदर। ऐसा ही बोरिंग का है हमारा, पहले रफ बोर करो फिर फिनिश बोर करो। अगर आपने रफ बोर कर रहे हो और फिर आप फिनिश बोर कर रहे हो तो कम टॉलरेंस है वहाँ पर बेहतर रहेगा। आप ये सोचोगे हम अगर टूल एक्स्ट्रा लगाएंगे तो साइकिल टाइम इंक्रीज होगा, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि आपको जो पैरामीटर उठाने हैं वो आप रफ टर्निंग में ज़्यादा पैरामीटर उठा दोगे तो बात तो बराबर ही हो जाएगी। कितना फ़र्क पड़ता है इंडेक्सिंग का और रैपिड के अंदर जो मूवमेंट है वही फ़र्क पड़ता है। इतना आप इसके अंदर आप कवर कर लोगे रफ के अंदर, तो फिनिश के अंदर बराबर मटेरियल रहेगा तो एक्यूरेसी ज़्यादा आएगी। जब पाँच माइक्रोन दस माइक्रोन में पार्ट की आईडी कंट्रोल करनी है तो ये आपको करना पड़ेगा, rough turning rough boring bar use करनी पड़ेगी। अगर आप you drill लगा रहे हो, आपका बंद होल का पार्ट है, अगर आप you drill लगा रहे हो या ड्रिल लगा रहे हो तो फिर आपको रफ बोर यूज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप you drill से या ड्रिल से इतना ही मार्जिन छोड़ोगे फिनिश बोर के लिए। You drill से आप फिनिश बोर के लिए पॉइंट फाइव का छोड़ना है या पॉइंट फोर का छोड़ना है मटेरियल, या पॉइंट थ्री का है या एक एम एम का छोड़ना है, वो हिसाब से you drill के हिसाब से उतने डाई का you drill ले लो आप, ताकि फिनिश बोर के लिए मटेरियल प्रॉपर रहे। ऐसा ही आपका ग्रूविंग का है, ग्रूविंग लगाना है तो आपको रफ ग्रूविंग का टूल लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़्यादा गहरा ग्रू है और ज़्यादा आपकी चौड़ाई है ग्रू की तो वहाँ पर आप रफ ग्रू कर सकते हो, फिर फिनिश ग्रू लगाओ। और ग्रूविंग के अंदर भी पैक ग्रूविंग करो, कोशिश ये रहे आपकी ताकि फिनिशिंग आ जाए। ग्रू के अंदर ज़्यादातर देखा होगा चैटरिंग और लाइनिंग की प्रॉब्लम आती है, वो आपके टूल के सेंटर हाइट का भी इशू होता है। जब भी setting लगाओ, जितने भी आप टूल सेलेक्ट करो, टूल सेलेक्ट करने के बाद में ये देखो आपने जो भी टूल लगाया, चाहे रफ का हो, चाहे फिनिश का हो, चाहे रफ बोर हो, चाहे फिनिश बोर हो, उसकी सेंटर हाइट बिल्कुल ओके रखो। अगर सेंटर हाइट ओके नहीं है आपके टूल की या उसकी, तो ना तो इंसर्ट की लाइफ आएगी और नहीं आपको चैटरिंग की, धड़कन की, वाइब्रेशन की, लाइनिंग, पता नहीं कितनी सारी प्रॉब्लम है आपके सामने आ जाएगी। उन सब प्रॉब्लमों को दूर करने के लिए आपको जो भी टूल लगाओ आप सेंटर हाइट उसकी ओके होनी चाहिए। कई बार आप कहते हो हमारी मशीन की सेंटर हाइट तो ओके है, बट फिर भी पीस को हम फेस करके देख रहे हैं तो पिप बन रही है, सेंटर हाइट ओके नहीं। क्यों? क्योंकि टूल के अंदर भी प्रॉब्लम हो सकती है। आज की डेट के अंदर मार्केट के अंदर नब्बे परसेंट टूल लोकल यूज़ कर रहे हैं, कोई कंपनी का टूल यूज़ नहीं कर रहा। लोकल टूलों के अंदर एक्यूरेसी की प्रॉब्लम रहती ही रहती है, इसलिए सेंटर हाइट करना। फिर दूसरा, आप सिम लगा रहे हो, इंसर्ट के नीचे जो सिम लगाते हैं वो सिम भी कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी पूरे साइज़ की हो। सिम के अंदर भी साइज वेरिएशन का प्रॉब्लम आ सकता है। थिकनेस के अंदर अगर सिम की थिकनेस है तो भी दिक्कत आ जाएगी, कम है ज़्यादा है तो भी सेंटर हाइट की प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए टूल की सेंटर हाइट चेक करनी बहुत ज़रूरी है। ऊपर उठा हुआ है तो आप टूल को नीचे से ग्राइंड करो, अगर नीचे है तो आप पैकिंग लगा दो उसके ऊपर, उससे आपकी टूल के नीचे, उससे दिक्कत आपकी ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद में आपने tooling सिलेक्शन किया, tooling सिलेक्शन किया आप गेज, गेज एंड इंस्ट्रूमेंट देखोगे आप, गेजेस के अंदर आपने प्लग गेज यूज़ करना है या स्नैप गेज यूज़ करना है या ब्लेड स्नैप गेज यूज़ करना है या थिकनेस गेज यूज़ करना है या कंपैरेटर स्टैंड के ऊपर है टोटल लेंथ का करना है। ये गेजेस देखो, गेजेस के साथ में आप इंस्ट्रूमेंट देखो हमारे चेकिंग मेथड का क्या है। पार्ट के अंदर आर ए चेक करनी है या आर जेड चेक करनी है या कोई प्रोफाइल चेक करनी है, ये चेकिंग इंस्ट्रूमेंट भी आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, गेज और चेकिंग इंस्ट्रूमेंट। इसके बाद ही आप मशीन के ऊपर setting लगाओगे तो आप पार्ट को ओके बना पाओगे।